नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ समीर अब्बास। जी हां, राजनीतिक रविवार, UP पंजाब में मंत्रिमंडल विस्तार। UP और पंजाब दो बड़े स्टेट्स और दोनों से ही बड़ी राजनीतिक खबरें इस वक्त आपको देनी है। UP से आज की बड़ी खबर, सबसे पहले योगी मंत्रिमंडल का आज विस्तार होने जा रहा है। राजभवन में साढ़े पांच बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है शपथ ग्रहण के लिए। छह से आठ नए चेहरों को मिलने वाली है योगी मंत्रिमंडल में जगह, और वो नाम कौन-कौन से हैं उनके बारे में एक एक डिटेल भी हम आपके सामने रखेंगे। UP से आज की बड़ी खबर, मिशन 2022 की तैयारी करती हुई बीजेपी नजर आ रही है और यह मानकर चला जा रहा था कि विधानसभा इलेक्शन से पहले मंत्रिमंडल विस्तार होना तय है और आज साढ़े पांच बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है। राजभवन में नए मंत्रियों को दिलाई जाएगी शपथ। तो योगी मंत्रिमंडल का आज होने जा रहा है विस्तार। राजभवन में साढ़े पांच बजे शपथ लेंगे नए मंत्री। तो माना यह जा रहा है कि इस कदम के जरिए जो नाराजगियां थी उनको दूर करने की कोशिश भी होगी, साथ ही साथ तमाम जातिगत समीकरणों को साधने की कोशिश भी की जाएगी। आज शाम होने जा रहा है मंत्रिमंडल विस्तार। कौन कौन हो सकता है आज मंत्रिमंडल में शामिल, ये डिटेल जो हमारे पास आ चुकी है वो आपको बता दें। टीम योगी के संभावित चेहरे ये रहे आपके सामने। पहला नाम, बड़ा नाम जितिन प्रसाद का, जो कि हाल ही में कांग्रेस पार्टी का दामन छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। तब से कयास लगाए जा रहे थे कि इन्हें मंत्री बनाया जाएगा, अगर मंत्रिमंडल विस्तार हुआ तो वो दिन आज आ चुका है। संगीता बलवंत बिंद गाजीपुर सदर से ये विधायक हैं, इनका नाम भी बताया जा रहा है उस लिस्ट में शामिल है जो राजभवन में दी गई है। छत्रपाल गंगवार का नाम बहेड़ी सीट से दूसरी बार विधायक चुनकर आए हैं छत्रपाल गंगवार, इनका नाम भी बताया जा रहा है। संजय गोंड, जिनको विधान परिषद का सदस्य बनाया गया है, एमएलसी बनाया गया है जितिन प्रसाद के साथ ही साथ उनका नाम भी शामिल है। धर्मवीर प्रजापति विधान परिषद के सदस्य बनाए गए हैं। ये चार लोग हैं जिन्हें एमएलसी बनाया गया है, विधान परिषद का सदस्य बनाया गया है बीजेपी की तरफ से, और इसीलिए माना जा रहा था कि इनके नाम तो फाइनल हैं ही। पलटू राम का नाम भी शामिल है, बलरामपुर से विधायक हैं, ये भी मंत्री बनने जा रहे हैं। योगी मंत्रिमंडल में इन्हें भी जगह दी गई है। इसके अलावा खागा से विधायक हैं कृष्णा पासवान, ये भी संभावित चेहरे के तौर पर देखी जा रही हैं, इनका नाम भी बताया जा रहा है, ये भी मंत्री बनने जा रही हैं। इसके अलावा दिनेश खटीक, भारतीय जनता पार्टी का एक और युवा चेहरा, हस्तिनापुर से एमएलए हैं, हस्तिनापुर से विधायक हैं, इन्हें भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।